YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabrain Abhi Tak और मैं हूँ आपके साथ शीनम शर्मा। चलिए सीधा रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर का। आसाराम बापू को दोषी करार दे दिया गया है। रेप के आरोपी यौन शोषण मामला उन पर चल रहा था। रेप के आरोपी को दोषी करार दे दिया गया है। साथ ही सजा का ऐलान भी आज हो सकता है। आसाराम समेत सभी को आरोप, सभी आरोपी जो है उन्हें दोषी करार दे दिया गया है। आपको बता दें कि सभी पाँचों आरोपियों को दोषी करार जोधपुर कोर्ट की ओर से दिया गया। साथ ही आपको यह भी बता दें कि आसाराम, शिवा प्रकाश द्विवेदी, शिल्पी और शरद चंद्र को दोषी करार दे दिया गया है। इस पूरे मामले को लेकर अब जल्द ही सजा का ऐलान भी हो सकता है और पीड़िता के पता, पिता की ओर से भी यह बयान सामने आया है। उनका कहना है कि उन्हें न्याय मिला और साथ ही नाबालिग से रेप के जो दोषी है उन्हें आसाराम को दोषी करार उन्हें दे दिया गया है। तो यौन शोषण का यह मामला है। साथ ही आपको बता दें कि पीड़िता के पिता की ओर से कहा गया तो दो आरोपी को बरी कर दिया गया है और तीन को दोषी करार दे दिया गया है। सभी पाँचों आरोपियों में से तीन को दोषी करार दे दिया गया है, साथ ही दो आरोपियों को बरी कर दिया गया है। आसाराम, शिवा प्रकाश द्विवेदी, शिल्पी और शरद चंद्र को दोषी करार दिया गया है। साथ ही आपको बता दें कि पीड़िता के पिता का भी इसके बाद बयान सामने आया है। उनका कहना है कि उन्हें न्याय मिला और कहीं ना कहीं खुशी इस बात से उन्हें नजर आई। साथ ही उनका यह भी कहना है कि कड़ी से कड़ी सजा आसाराम को दी जाए और उनका यह भी मानना है कि आने वाले वक्त में जब सजा का ऐलान होगा उस वक्त कड़ी से कड़ी सजा उन्हें दी जाए ताकि आने वाले वक्त में इस तरह की जो हरकत है वो कोई ना कर सके। इसी के चलते आसाराम को दोषी करार दे दिया गया है। आसाराम, शिल्पी और शरद चंद्र को दोषी करार दिया गया है। आपको बता दें पाँच आरोपी ये थे जिनमें से तीन को दोषी करार दिया गया और दो आरोपियों को बरी कर दिया गया है। ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं। नाबालिग से रेप केस में दोषी जो है आसाराम, उन्हें दोषी करार दे दिया गया है। जोधपुर कोर्ट की ओर से दिया गया। आपको बता दें कि जोधपुर में वो पिछले पांच सालों से जेल में बंद है, जिसके चलते जेल में ही स्पेशल कोर्ट बनाई गई थी। कोर्ट में यह फैसला नहीं लिया गया, सुरक्षा के लिहाज से ऐसा किया गया है। आपको बता दें कि इसी के चलते अब फैसला आने के बाद दोषी करार जब उन्हें दे दिया गया, इसके बाद अब सब जगह पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम कर लिए गए हैं। साथ ही जो आश्रम है वहां पर भी उनके बाहर सुरक्षा बढ़ा दी गई है। आश्रमों को पहले ही खाली कर दिया गया था ताकि कोई भी अनहोनी या इस तरह की कोई घटना ना घटे। तो आसाराम को कड़ी से कड़ी सजा मिले, ये पीड़िता के पिता का कहना है। बड़ी खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं, आसाराम को दोषी करार दे दिया गया है। यौन शोषण का ये मामला है, लंबे वक्त से ये चलता रहा था, जिसके बाद आज फैसले की घड़ी थी और दोषी करार उन्हें दे दिया गया। लेकिन अब देखना यह होगा कि सजा का ऐलान क्या होगा, क्योंकि जिन जिन धाराओं के तहत उन पर मामले दर्ज हैं उसके तहत उम्र कैद तक की सजा उन्हें हो सकती है। कम से कम 10 साल की सजा तो उन्हें आज हो ही सकती है। साथ ही उम्र कैद तक की सजा की बात यहां पर कही जा रही है। तो पॉक्सो एक्ट के तहत और कई धाराओं के तहत मामले उन पर दर्ज हैं और नाबालिग से रेप का जो मामला है उसमें दोषी करार उन्हें दे दिया गया है। और पीड़िता के पिता का अब कहना है कि आसाराम को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए।
तो सुरक्षा के भी पूरे इंतजाम कर लिए गए हैं। आपको बता दें कि आश्रमों को पहले ही खाली कर दिया गया था ताकि इस मामले की आड़ में कोई असामाजिक तत्व भी अगर कोई उपद्रव मचाना चाहे या फिर किसी तरह की कोई आगजनी, तोड़फोड़ का या किसी इस तरह का प्रदर्शन का मामला सामने ना आए, इसके चलते पहले ही सुरक्षा के पूरे इंतजाम कर लिए गए थे। धारा 144 लागू कर दी गई है। 10 दिनों के लिए जोधपुर में धारा 144 लागू कर ली गई है। साथ ही आपको बता दें कि हरियाणा, पंजाब, इन जगहों पर भी कई आश्रम हैं आसाराम के, जहां पर कई अनुयायी अभी भी उनको फॉलो करते हैं और जिसके चलते कहीं ना कहीं उपद्रव वो मचा सकते हैं, इसलिए पहले से ही सुरक्षा के पूरे इंतजाम कर लिए गए हैं। तो बड़ी खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं जोधपुर से, जहां पर यौन शोषण का ये मामला है और इस मामले के बाद अब दोषी करार दे दिया गया है आसाराम को। आसाराम समेत तीन आरोपियों को दोषी करार दे दिया गया है। पांच आरोपी इसमें थे। आसाराम, शिल्पी और शरद चंद्र को दोषी करार दे दिया गया है। बाकी दो आरोपियों को बरी कर दिया गया है। आपको बता दें पीड़िता के पिता का भी इसके बाद बयान सामने आया है। साथ ही अब देखना यह भी दिलचस्प रहेगा कि आसाराम के जो आश्रम है उनकी क्या प्रतिक्रिया सामने आती है, उनके जो प्रवक्ता है, प्रबंधक हैं, उनकी ओर से क्या प्रतिक्रिया इसके बाद सामने आती है, ये देखना भी काफी दिलचस्प रहेगा और कहीं ना कहीं सजा का ऐलान भी आज हो सकता है। तो जोधपुर कोर्ट ने दो लोगों को बरी कर दिया है। आपको बता दें कि जोधपुर की जो जेल है उसी में कोर्ट, स्पेशल कोर्ट बनाई गई थी और वहीं पर यह फैसला सुनाया गया, वहीं पर उन्हें दोषी करार दिया गया ताकि कोई सुरक्षा के लिहाज से इसे वहीं पर कोर्ट बना दिया गया था ताकि कोई अनहोनी ना हो और इस तरह की घटनाएं सामने ना आए कि उनके अनुयायी किसी तरह का उपद्रव ना मचाएं, क्योंकि फैसला आज होना था, साथ ही सजा का ऐलान भी आज हो सकता है। तो पीड़िता पीड़िता के पिता का भी कहना है कि न्याय कहीं ना कहीं आज उन्हें मिला है और इस बात को लेकर खुशी जाहिर उनकी ओर से की गई, साथ ही उनकी ओर से मांग भी की गई आसाराम को कड़ी से कड़ी सजा मिले। तो बड़ी खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं जोधपुर से, जहां पर यौन शोषण का मामला है। आसाराम रेप के जो आरोपी हैं उन्हें अब दोषी करार दे दिया गया है। आसाराम समेत तीन आरोपियों को दोषी करार अब दे दिया गया है। आसाराम, शिल्पी और शरद चंद्र को दोषी करार दिया गया है। आपको बता दें कि ये तीनों आरोपियों को दोषी करार मिला है, साथ ही दो आरोपी जो हैं उन्हें बरी कर दिया गया है। अब ये फैसला आने के बाद पीड़िता के पिता की ओर से भी बड़ा बयान सामने आया है। उनका कहना है कि कहीं ना कहीं इतने सालों के बाद ही सही, लेकिन न्याय उन्हें मिला है और आसाराम को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, ये भी पीड़िता के पिता का कहना है। तो जोधपुर कोर्ट ने दो लोगों को बरी कर दिया है। अब ये देखना होगा कि किन वजह से उन्हें बरी किया गया, लेकिन तीन लोगों को दोषी करार दे दिया गया है और अब सजा का ऐलान होने वाला है। आज ही सजा का ऐलान भी हो सकता है। तो देखना काफी दिलचस्प रहेगा क्योंकि उम्र कैद तक की सजा भी आज उन्हें इस मामले में हो सकती है। जिन जिन धाराओं के तहत उन पर मामले दर्ज हैं उन सभी धाराओं में उम्र कैद तक की सजा का प्रावधान है। साथ ही उम्र कैद के अलावा अगर बात की जाए तो 10 साल की मिनिमम सजा उन्हें हो सकती है आज। तो पीड़िता के पिता ने कहा कि हमें न्याय मिला है, उनकी ओर से ये बात कही गई है। आपको बता दें कि कहीं ना कहीं कितने ही सालों के बाद लेकिन न्याय अब जो है वो पीड़िता के पिता को मिला है। उन्होंने ये भी कहा कि हमारे पक्ष में फैसला आया और इस बात को लेकर काफी खुशी उन्होंने जाहिर की। साथ ही लेकिन उनका ये भी कहना है कि अभी तक सिर्फ फैसला सुनाया गया है, दोषी करार सिर्फ दिया गया है, लेकिन सजा का ऐलान अभी तक नहीं हुआ है। तो सजा का ऐलान अभी होना बाकी है और पीड़िता के पिता का कहना है कि ज्यादा से ज्यादा सजा का ऐलान किया जाए। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं, जोधपुर की तस्वीरें हैं जहां पर फैसला सुनाने के बाद ये आसाराम की तस्वीरें हैं। आपको बता दें कि काफी चिंतित नजर आए इसके बाद और पीड़िता के पति पिता का भी यही कहना है।
सब लोगों का मैं धन्यवाद करता हूं जो मेरे साथ अंत तक इस लड़ाई में खड़े रहे। बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। मीडिया को भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। अपने नगरवासियों ने जिन्हों जिन्होंने मेरा अंत तक साथ दिया, मैं सबका शुक्रगुजार हूं। सबको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। उन महिला संगठन जिन बहनों ने मेरा साथ दिया, इस लड़ाई में अंत तक मेरा साथ दिया, मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं।
तो क्या क्या रहा फैसले से कितना संतुष्ट हैं आप?
उम्मीद है, फैसला आ गया, हमारे पक्ष में सुना है कोर्ट ने अभी अभी।
जिसकी उम्मीद किए थे वो न्याय मिला आपको?
मुझे न्याय कोर्ट ने दिया है, अभी फैसला आया, हमारे पक्ष में हुआ, उसे दोषी करार दिया है।
तो आसाराम को कड़ी से कड़ी सजा मिले, ये पीड़िता के पिता का अब कहना है। सजा मिलने के बाद भी वो खुशी नजर आएंगे। आपको बता दें कि अभी तक सिर्फ फैसला आया है, दोषी करार उन्हें दे दिया गया है। तो उनके पिता का कहना है कि सिर्फ अभी तक फैसला आया है, लेकिन आने वाले वक्त में जब सजा का ऐलान किया जाएगा तो उसके लिए मांग पीड़िता के पिता की ओर से की गई है कि ज्यादा से ज्यादा सजा उन्हें दी जाए।
देखिए, फैसला जो आया है, मैंने अभी क्योंकि वर्डिक्ट नहीं पढ़ा है और हम अपने वकील साहब से बैठ के चर्चा करेंगे कि आगे की रणनीति क्या है। हम न्यायालय पर पूरा विश्वास करते हैं। हम पहले भी ये कहते थे कि हम जुडिशरी सिस्टम पर पूरा भरोसा करते हैं, करते थे, करते रहेंगे और आगे की जो भी हमारी प्रक्रिया होगी, जो भी हमारी रणनीति होगी, जो भी हमने एक्टिविटी लेनी होगी, वो हम अपने लीगल टीम से डिस्कस करेंगे। लीगल टीम अभी इस पूरे वर्डिक्ट को पढ़ेगी, जांचेगी, समझेगी कि कौन से स्टेप को किस तरह से उठाना है।
तो ये आपने सुना नीलम दुबे का बयान, जो प्रवक्ता है आसाराम की, उनका भी यही कहना है कि आगे की रणनीति उनकी ओर से अपनाई जाएगी। उन्हें पूरा विश्वास है भगवान पर कि उन्हें कहीं ना कहीं आगे की रणनीति उनकी ओर से बनाई जाएगी और लीगल पूरी तरह से डिस्कशन की जाएगी। इस पूरे विचार विमर्श करने के बाद आगे अब उन्हें क्या करना है ये भी उनकी ओर से अब तय कर लिया जाएगा। तो आसाराम को कड़ी से कड़ी सजा मिले, ये पीड़िता के पिता का कहना है। लेकिन साथ ही आपको ये भी बता दें कि पीड़िता के पिता ने ये कहा है कि हमें न्याय जरूर मिलना चाहिए। तो हमारे सहयोगी भारत भूषण शर्मा न्यूज रूम से लाइव हमारे साथ इसी मामले को लेकर जुड़ गए हैं। उनसे जानते हैं कि अब आगे कितनी सजा का ऐलान उन्हें हो सकता है।
बिल्कुल शीनम, देखिए जिस प्रकार से जो है जोधपुर कोर्ट ने जो है आसाराम समेत उनके तमाम तीन दूसरे साथियों को भी दोषी करार दिया। हालांकि इस मामले में पहले पांच लोगों को दोषी करार दिया गया था, लेकिन उसके बाद जो आसाराम का प्रमुख सेवादार है शिवा और उनका जो रसोइया था प्रकाश, इनको जो है कोर्ट की तरफ से अभी बरी कर दिया गया है।
जी। जी।
ऐसे में अब जो है आसाराम समेत कुल तीन आरोपी जो है दो जिनको कोर्ट की तरफ से दोषी ठहराया गया है।
जी।
और ये संभावना अभी तक यही जताई जा रही है कि हो सकता है कि लंच के पश्चात जो है कोर्ट इस मामले में सजा भी सुना दे, लेकिन अगर कोर्ट इस मामले में सजा नहीं सुनाता है तो कोर्ट अपना फैसला सुरक्षित रख के सजा की तारीख का ऐलान भी कर सकता है, जिससे जो है उस तारीख को सजा सुनाई जाएगी। लेकिन फिलहाल जो है आसाराम तकरीबन पिछले साढ़े चार साल से जो है जेल में बंद है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं एक ये उम्मीद शुरू से लगाई जा रही थी, जिस प्रकार से उनको किसी भी कोर्ट से जो है लोअर कोर्ट से लेकर ऊपरी कोर्ट तक भी जो है आसाराम को जमानत याचिका पर किसी प्रकार से गौर नहीं किया गया था, आसाराम को कोई जमानत नहीं दी गई थी। तो ऐसे में बात पहले से स्पष्ट हो चुका था कहीं ना कहीं ये रुख कि आसाराम के लेकर जो है कोर्ट जो है पूरी तरह से गंभीर है। और सबसे अहम बात शीनम की कल ही जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी जो है पंचायती राज दिवस के ऊपर ये साफ तौर से बयान दिया है कि बच्चियों के साथ दुष्कर्म करने वाले को जो है किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा और उन्हें फांसी की सजा दी जाएगी।
जी।
तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये बात बिल्कुल साफ हो जाती है कि अब दुष्कर्म के मामलों को लेकर सरकार के साथ साथ कोर्ट भी जो है पूरी तरह से गंभीर है। शीनम।
जी बिल्कुल भारत भूषण, अगर बात की जाए जो दो लोगों को आरोपी जो है उन्हें बरी कर दिया गया, उन्हें क्या कहते हुए कोर्ट ने बरी किया है?
देखिए अभी जो है इस मामले में पूरी जानकारी जो है जेल से बाहर नहीं आई है, क्योंकि जेल के अंदर ही जो है जज अपना फैसला सुना रहे हैं, जेल के अंदर ही कोर्ट लगाई गई है। तो जब तक जिस प्रकार से जो है जेल के अंदर से जो है सरकारी वकील या आरोपी पक्ष के या पीड़ित पक्ष के जब वकील जो है जेल से बाहर आएंगे तो उसके पश्चात ही पता पूरी जानकारी मिल पाएगी, पूरे तथ्य सामने आ पाएंगे कि किस आधार पर जो है कोर्ट ने उनको बरी किया गया है और जिनको जो गिल्टी ठहरा गिल्टी होल्ड किया गया है कोर्ट की तरफ से, उनके ऊपर किस किस सेक्शन में गिल्टी होल्ड किया गया है। तो इस सब पर जो जानकारी जो है उन वकीलों के कोर्ट से, जेल से बाहर आने के पश्चात ही सामने आ पाएगी।
जी बिल्कुल भारत भूषण, जिन जिन मामलों के तहत उन पर जिन जिन धाराओं के तहत मामले दर्ज किए गए हैं उनमें अधिकतम कितनी सजा का प्रावधान है?
बिल्कुल शीनम, देखिए पोस्को एक्ट है, दुष्कर्म की धारा है 376 जो है, उसके जो मिनिमम कम से कम सात साल से लेकर 20 साल तक की सजा का प्रोविजन है और ये जज के विवेक के ऊपर निर्भर करता है कि वो जो है रेयरेस्ट ऑफ रेप का केस हो या जिस प्रकार से घटना घटी है उसके सारे के सारे पहलुओं पर गौर करने के पश्चात जज के ऊपर विवेक पर निर्भर करता है कि वो इस मामले में उम्र कैद तक की सजा भी दे सकते हैं।
जी।
हालांकि जज के ऊपर निर्भर करेगा कि वो इस मामले को किस दृष्टि से देखते हैं और किन किन पहलुओं को वो अपने जो पूरी जजमेंट है उनमें शामिल करते हैं और उसके पश्चात जो है उनके ऊपर पूरी तरह से गौर करने के बाद जो है क्या फैसला सुनाते हैं।
जी।
लेकिन शीनम, इसमें सबसे अहम बात जो है अभी एक निकल कर सामने है, जिस प्रकार से जो आसाराम की तरफ से जो उनके स्पोक्स पर्सन है उन्होंने भी साफ तौर से कहा है कि हम जो है पूरे मामले की कानूनी रूप से समीक्षा कर रहे हैं और इस मामले को लेकर वो भी अपने जो कानूनी जानकार हैं उनसे बातचीत करेंगे। अगर जो आसाराम को जो है सजा सुनाई जाती है उसके बाद जो है ऊपरी अदालत में भी वो अपील करने की अभी से तैयारी भी शुरू कर दी, क्योंकि गिल्टी होल्ड करने का मतलब साफ तौर से ये है कि किसी भी सूरत में अब आसाराम को बरी नहीं किया जाएगा, उन्हें जो है सजा जरूर का सजा जरूर सुनाई जाएगी। शीनम।
आसाराम पर हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर का यहाँ पर बयान सामने आया है। आपको बता दें कि फैसले को देखते हुए प्रशासन पहले से तैयार है और सुरक्षा के पूरे इंतजाम कर लिए गए हैं। साथ ही मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का यहाँ पर बयान सामने आया है और प्रदेश में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आसाराम पर हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर का बड़ा बयान यहाँ पर सामने आया है। उनका कहना है कि फैसला आने के बाद भी फैसले को देखते हुए प्रशासन पहले से तैयार है और कोई भी अनहोनी की घटना नहीं होने दी जाएगी। साथ ही प्रदेश में कोई दिक्कत नहीं होगी। सीएम मनोहर लाल खट्टर की का ये बयान सामने आया है। इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए कुमार रमेश हमारे संवाददाता फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। कुमार रमेश, तो फैसले को देखते हुए जिस तरह से सीएम की ओर से ये ऐलान किया गया है और सीएम की ओर से ये बयान सामने आया है, इसे लेकर और क्या कुछ जानकारी है आपके पास?
देखिए, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि आसाराम के फैसले को देखते हुए उनकी तैयारियां पूरी हैं। उन्होंने पुलिस को सुरक्षा के लिए जो है चाक चौबंद रहने के लिए कहा है।
जी।
इसके साथ साथ ये कहा गया है कि जितने भी उनके जो समर्थक हैं उन पे पुलिस प्रशासन जरूर नजर रखे।
जी।
और लेकिन उन्होंने कहा कि ज्यादा जो है यहाँ पर कुछ भी होने की संभावनाएं नहीं है और इसके लिए बाकायदा पुलिस को अलर्ट किया गया है और उनकी तरफ से कहा गया है कि जो सुरक्षा के इंतजाम है वो पूरे किए गए हैं और इसमें किसी प्रकार की कोई कोताही नहीं बरती जाएगी।
जी बिल्कुल कुमार रमेश, अगर हरियाणा की बात कर ली जाए तो हरियाणा में भी कई आश्रम हैं, आसाराम के कई आश्रम हैं, तो उनके बाहर किसी तरह का माहौल खराब हो सकता है?
देखिए, जो पुलिस का खुफिया विभाग है, सीआईडी डिपार्टमेंट, उनके जो कर्मचारी वो अपने तरीके से काम कर रहे हैं और तैनात हैं, वो हर चीज पर नजर बनाए हुए हैं और बाकायदा पुलिस अलर्ट पर है और जहां भी इनको जरूरत पड़ेगी वहां पे अतिरिक्त फोर्स भी भेजी जाएगी।
जी।
इसलिए अभी तक तो जो माहौल है वो शांत है। केवल जिनको दोषी करार दिया गया, दोषी करार देने के बाद अभी जब उनको सजा सुनाई जाएगी, जो भी रिएक्शन होगा तब आएगा। वैसे भी उनके जो समर्थकों ने कहा है कि हम कानूनी विवेचना करवाएँगे और उसमें देखेंगे क्या हो सकता है, तो हिसाब से काम करेंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया कुमार रमेश तमाम जानकारी देने के लिए। तो फैसले को देखते हुए सरकार भी पहले से पूरी तैयारियाँ कर, कर चुकी है और दोषी करार उन्हें दे दिया गया है, लेकिन जो पूरा माहौल बिगड़ने की स्थिति हो सकती है वो फैसला जो सजा का ऐलान होगा उसके बाद हो सकती है, ये उनकी ओर से कहा जा रहा है। आपको बता दें कि फैसले को देखते हुए प्रशासन पहले से तैयार है, सुरक्षा के पूरे इंतजाम कर लिए गए हैं, साथ ही फोर्स, पुलिस फोर्स तैनात कर दी गई है और चप्पे चप्पे पर नजर रखी जा रही है। जो उनके अनुयायी हैं उन पर नजर रखी जा रही है कि किसी प्रकार का उपद्रव वो ना फैलाएं। इन सारी चीजों को लेकर सुरक्षा के भी पहले से ही इंतजाम पुलिस की ओर से कर लिए गए हैं, प्रशासन की ओर से कर लिए गए हैं, साथ ही हरियाणा सरकार की ओर से कर लिए गए हैं। तो फैसले को देखते हुए प्रशासन पहले से तैयार है, सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम कर लिए गए हैं। हरियाणा में जो भी आश्रम है उन आश्रमों के बाहर किसी तरह का माहौल खराब ना हो, इसके चलते सरकार की ओर से पुलिस तैनात कर दी गई है और सुरक्षा के पूरे इंतजाम कर लिए गए हैं ताकि किसी प्रकार की कोई अनहोनी ना हो।
सब लोगों का मैं धन्यवाद करता हूँ जो मेरे साथ अंत तक इस लड़ाई में खड़े रहे। बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। मीडिया को भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। अपने नगरवासियों ने जिन्हो जिन्होंने मेरा अंत तक साथ दिया, मैं सबका शुक्रगुजार हूँ। सबको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। उन महिला संगठन जिन बहनों ने मेरा साथ दिया, इस लड़ाई में अंत तक मेरा साथ दिया, मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।
तो क्या क्या रहा फैसले से कितना संतुष्ट हैं आप? फैसले से जिस
उम्मीद है फैसला आ गया, हमारे पक्ष में सुना है कोर्ट ने अभी अभी।
जि, जिसकी उम्मीद किए थे वो न्याय मिला आपको?
हाँ, मुझे न्याय कोर्ट ने दिया है, अभी फैसला आया हमारे पक्ष में हुआ है, उसे दोषी करार दिया है।
तो ये थे पीड़िता के पिता जिन्हें आपने सुना, उनका भी यही कहना है कि कड़ी से कड़ी की सजा का ऐलान किया जाए। साथ ही खुशी उनकी ओर से जाहिर की गई कि कानून ने उनका साथ दिया और कानून पर कहीं ना कहीं विश्वास उनका बढ़ गया है, क्योंकि हालाँकि देर से आए लेकिन दुरुस्त आए, लेकिन अब कहीं ना कहीं उन्हें खुशी हुई है कि कोर्ट की ओर से जो फैसला आया है दोषी करार दे दिया गया है आसाराम को, तो उनको खुशी हुई इस बात की। और साथ ही उनकी ओर से ये भी कहा गया लेकिन सजा का ऐलान होना अभी बाकी है और सजा जो है वो कड़ी से कड़ी दी जाए, जिसके बाद उनकी खुशी दोगुनी हो जाएगी। साथ ही आपको बता दें क्योंकि एक लंबे वक्त से ये चलता आ रहा था और रेप के आरोपी आसाराम थे, जिसके बाद अब फैसला आया है और फैसले में दोषी करार उन्हें दे दिया गया है। पीड़िता के पिता ने खुशी इस पर जाहिर की है, साथ ही कानून का धन्यवाद किया है कि उन्होंने उनके पक्ष में फैसला किया और कहीं ना कहीं खुशी इस बात को लेकर जताते हुए वो नजर आए। साथ ही हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर का भी इस पर बयान सामने आया है।
हमारे सहयोगी भारत भूषण शर्मा न्यूज़ रूम से लाइव हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनसे जानते हैं कि अब आगे कितनी सजा का ऐलान हो सकता है और कब तक हो सकता है।
देखिए शीनम, जिस प्रकार से अभी जो है सजा को लेकर बहस की जा रही है कोर्ट में, तो ऐसे में साफ तौर से कि कहीं ना कहीं जो है जो जज हैं वो आज ही जो है सजा के ऊपर भी फैसला सुनाने के पक्ष में लग रहे हैं। लेकिन सबसे अहम बात अभी ये है कि जिस प्रकार से आसाराम के वकीलों ने भी कोर्ट में दलील दी है कि आसाराम को जो कम से कम सजा दी जाए, इसके पीछे उन्होंने आसाराम की उम्र का हवाला भी दिया है। हालांकि अभी सब कुछ जज के विवेक के ऊपर निर्भर करता है कि वो आसाराम को कितनी सजा देते हैं और क्या फैसला सुनाते हैं और किस कितनी देर में फैसला सुनाते हैं, क्या वो मामले को लेकर अपना फैसला सुरक्षित रखते हैं, इसकी सजा का ऐलान के लिए कोई अगली तारीख भी निर्धारित कर सकते हैं। इसके ऊपर अभी फिलहाल सबकी नजरें बनी हुई है, क्योंकि जेल के अंदर जो है किसी को भी आने जाने नहीं दिया जा रहा है। केवल मामले के दोनों पक्षों से जुड़े हुए वकीलों और गवाह जो थे और जो आरोपी हैं, केवल उन्हीं लोगों को जेल के भीतर जाने दे की जाने की इजाजत दी गई है। ऐसे में अभी सभी के सभी मीडिया के दूसरे पर्सन भी जो है जेल के बाहर ही रुककर जो है फैसले के आने का इंतजार कर रहे हैं और इस, इस बात का भी इंतजार किया जा रहा है कि कब जो है जेल के अंदर से कोई वकील आरोपी पक्ष का या पीड़ित पक्ष का या सरकारी वकील जो है बाहर आते हैं और उनसे जो मामले की जानकारी हासिल की जाए, ताकि उसके बाद ही यह स्थिति पूरी तरह से स्पष्ट हो पाएगी कि आखिरकार आसाराम के मामले में जो है कोर्ट ने किन बिंदुओं को ध्यान में रखा है, किस आधार पर और किन सेक्शन के तहत जो है उनको गिल्टी होल्ड किया गया और उनमें जो है कब तक सजा का ऐलान हो सकता है।
जी
शीनम।
जी बिल्कुल, तो जिस तरीके से दोषी करार उन्हें दे दिया गया है, अब इसके बाद इस फैसले को लेकर आसाराम के जो आश्रम है उनके प्रबंधकों की ओर से क्या प्रतिक्रिया सामने आ रही है?
बिल्कुल शीनम, देखिए जिस प्रकार से जो है लगभग 70 लाख के करीब जो है आसाराम के अनुयायी देश भर में है। ऐसे में हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश और राजस्थान में इनके अनुयायियों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। तो इसको लेकर ही जो है केंद्र की तरफ से कल ही जो है इन सभी राज्यों में अलर्ट जारी कर दिया गया था और हरियाणा में भी साफ तौर से अलर्ट केंद्र की तरफ से अलर्ट जारी करने के निर्देश दे दिए गए थे। और ऐसे में जो है कुछ स्थान ऐसे हैं जहां पर हरियाणा में जो है आप आसाराम के जो अनुयायी हैं उनकी संख्या काफ़ी अधिक है, तो ऐसे में वहां पर जो सुरक्षा के व्यापक प्रबंध किए गए हैं। अभी हमारे पास जिस प्रकार से हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का भी बयान सामने आया है कि हरियाणा में जो है पूरी तरह से सुरक्षा के प्रबंध किए गए हैं, किसी प्रकार की कोई कोताही नहीं बरती गई है और ना ही कहीं पर कोई ढील दी गई है और हरियाणा में किसी प्रकार का कोई दंगा फसाद है, किसी तरह की कोई समस्या को आगे नहीं आने दिया जाएगा। यानी कि इस बात साफ है कि राम रहीम प्रकरण के बाद जो है अब हरियाणा सरकार पूरी तरह से सजग है। वो जानती है कि यदि आसाराम को सजा होती है तो हरियाणा के कुछ स्थान ऐसे हैं जहां पर आसाराम के अनुयायियों की संख्या अधिक है, वहां पर स्थिति बिगड़ सकती है। तो ऐसे में वहां पर स्थिति को संभालने के लिए, कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए पहले से ही पुलिस को और अर्धसैनिक बलों को वहां पर तैनात कर दिया गया है, जिससे प्रदेश की कानून व्यवस्था खराब ना हो पाए। शीनम।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया भारत भूषण शर्मा ये तमाम जानकारी देने के लिए। तो सजा का ऐलान होना अभी बाकी है। साथ ही आपको बता दें कि अभी तक दोषी करार उन्हें दे दिया गया है। साथ ही ये भी बता दें कि अब आने वाले वक्त में उम्र कैद तक की सजा भी उन्हें हो सकती है।